दिगंबर श्वेतांबर का जो डिवीज़न हुआ था, भद्रबाहु, आचार्य भद्रबाहु ने घोषणा की थी कि मगध में अकाल पड़ने वाला बारह साल का। वो अपने फॉलोअर्स को लेकर चले गए थे कर्नाटक। अगर आपने श्रवण बेलगोला देखा हो, मैंगलोर के पास है। श्रवण बेलगोला मैंगलोर के पास, वहाँ से करीब सौ किलोमीटर दूर एक जगह है, जहाँ गोमतेश्वर का एक बहुत बड़ा स्टैचू है पहाड़ के ऊपर। भद्रबाहु जब आचार्य ने कहा कि अकाल पड़ने वाला है तो वो अपने फॉलोअर्स को लेके वहाँ गए। वो जगह तभी से प्रसिद्ध हुई क्योंकि वो वहाँ रहे कुछ साल तक। ऐसा कुछ लोग कहते हैं कि उस समय मगध के जो राजा थे, चंद्रगुप्त मौर्य, वो भी जैन बन के उनके साथ चले गए थे। और चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना ली थी श्रवण बेलगोला में। इसलिए वहाँ एक पहाड़ी है जो चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से आज भी संरक्षित है। हालाँकि श्वेतांबर लोग आमतौर पर मानते हैं कि ऐसा नहीं हुआ था, पर दिगंबर लोगों में धारणा है।